ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। ब्रेक से पहले हम चर्चा कर रहे थे डॉक्टर एस एस अग्रवाल साहब के पास। अग्रवाल साहब बातें कुछ बता रहे थे। मैं आपके पास लौटूँगा अग्रवाल साहब, एक बार प्रयूष जी के पास वापस आ रहा हूँ, क्योंकि प्रयूष जी तो आंकड़े लेके बैठे हैं बहुत सारे। प्रयूष जी, अभी अग्रवाल साहब बोल रहे बोल रहे थे, हम सब भी सुन रहे थे, लेकिन मेरा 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 मूल सवाल जो था वो छूट गया है। वो पहले मैंने आपसे भी पूछा था, तभी भी छूटा, डॉक्टर साहब से पूछा, निमिषा जी से भी पूछा, मेरा सवाल छूट गया। और मैं वापस उस सवाल पे आऊँगा कि क्या क्या हमारी इच्छा शक्ति, हमारी यानी कि सरकारों की इच्छा शक्ति मजबूत होती तो क्या हम बेहतर ढंग से नहीं लड़ पाते?
बिल्कुल आपका कहना बिल्कुल वाजबी।
मैं सिर्फ एक साल की बात नहीं, मैं पूरे पाँच सालों की बात कर रहा हूँ। इसलिए इसलिए जो भी बात कहें थोड़ा सा दिल पर हाथ रख के कह दीजिए।
बिल्कुल साहब, ईमानदारी की बात है, बहुत वाजिब और बहुत एकदम आपने उचित बात ये कही है कि यदि सरकारें चाहती तो हम इस बीमारी के एपिडेमिक यानी महामारी होने से पहले इससे निपट चुके होते। यदि हमारी रिसर्च मेथोडोलॉजी या हमारी जो मेडिकल साइंस की रिसर्च विंग है वो बहुत अच्छी तरीके से पहले काम कर चुकी होती तो आज हमें ये दिन नहीं देखना पड़ता। ये बिल्कुल सच बात है। लेकिन मैं आपको, क्योंकि आपने कहा मेरे पास आंकड़े हैं और वाकई में आंकड़ों का खिलाड़ी हूँ, तो मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि आप स्टेट की बात तो ये करिए ही मत कि आप सेम डे जाँच देंगे तो आपको राज्य के अंदर एसएमएस के अंदर सेम डे रिपोर्ट मिल जाएगी। अगर ऐसा होता तो निजी डायग्नोस्टिक सेंटर में पाँच से सात हज़ार रुपये हमारे जो जनता है वो जाँच के लिए नहीं दे रहे होते। और आपको स्टेट की बात तो छोड़, मैं आपको ये भी बताऊँगा कि जो सेंटर ऑफ डिजीज कंट्रोल केंद्र सरकार का है, उसने 19 जनवरी को, 19 फरवरी 2015 को यानी गए हुए कल ही एक टेंडर निकाला है, जिसके अंदर 10,000 डायग्नोस्टिक किट, 10,000 मास्क और 60,000 दवाइयों के लिए टेंडर यानी निविदाएँ आमंत्रित करी हैं। तो डायग्नोस्टिक किट तुम्हारे पास है नहीं और तुम बातें करते हो कि डायग्नोस्टिक जांचें जो हैं सेम डे रिजल्ट पकड़ा देंगे।
चलिए चलिए आपको रोकता हूँ। सुरेश जी, क्या क्या घर घर स्क्रीनिंग, हम कहते हैं हमारे पास बहुत बड़ा महकमा है, हम कहते हैं एनजीओ हमारे साथ है, हम कहते हैं सरकार हम हैं, हम कहते हैं लाखों लोग हमारे पास हैं, क्या स्क्रीनिंग, घर घर स्क्रीनिंग?
देखिए, संभव है सब चीज़ों का इलाज। आप देखो पूरे राज्य की बात करें तो सीएमएचओ की व्यवस्था है, हर छोटे स्तर पे हॉस्पिटल बने हुए हैं, हर गली मोहल्ले में छोटी डिस्पेंसरियाँ बनी हुई हैं। चाहें तो हम लोग तैयारी करके पूरी ताकत के साथ लगते तो निश्चित रूप से ये महामारी का रूप नहीं हो पाता। हमने ध्यान ही नहीं दिया, हमने हमने सोचा ही नहीं।
हम पाँच साल से, पाँच साल तक हमने ध्यान नहीं दिया, ये सच है सुरेश जी, ये सच है, इसको मानिए।
नहीं जी, इस, मैं इस बात को मानता हूँ, कुछ कमियाँ हमारी रह सकती हैं, पर ये जो, जो, जो रूप इस बार सामने आया है ये बड़ा रूप है। पिछली बार सरकार इनकी थी, उस समय 160 आदमी मरे थे, इस बार 207 आदमी मर चुके हैं। यार आपको डेढ़ साल सरकार, सरकार आ चुकी है, पूरा ध्यान देना चाहिए था। लग रहा था कुछ गड़बड़ होने वाली है तो कुछ समस्या का समाधान करते। समाधान करने की जगह हमने सिर्फ बयानबाजी करी कि अशोक गहलोत जी जो है वो कहाँ चले गए थे। अरे गुलाब जी भी गए थे भाई, गुलाब जी बीमार पड़े थे, सरकार में रहने वाले नुमाइंदे अगर इस प्रकार की भाषा का उपयोग करते हुए और आगे बढ़ने की बात करें, सरकार को चाहिए कि सावचेती से इसका प्रयास करके रोके और रोकने के लिए जो रास्ते निकाल सकते हैं, टेंडर निकाल रहे हो कल, महामारी खत्म होने वाली है अब। आप कह रहे हो कि गर्मी आएगी तो खत्म हो जाएगी बीमारी, गर्मी आ चुकी है, लेकिन आपने टेंडर निकालने की व्यवस्था कल ही करी है, इसका मतलब आपकी कोई तैयारी नहीं है, तैयारी करने की इच्छा भी नहीं है।
चलिए पीछे के चलूंगा, कुछ कहना चाह रहे थे फिर।
मेरा ये कहना है कि जो गवर्नमेंट कर रही है वो बहुत अच्छा कर रही है, विपक्ष कर रहा है वो भी बहुत अच्छा कर रहा है, क्योंकि हर एक बात पर कटाक्ष करते रहते हैं। लेकिन ये वायरस आया कहाँ से, है क्या ये, इसका अभी तक कुछ भी पता नहीं लगाया जा रहा। क्या वैक्सीन उस पर काम कर रही है, ये भी उस पर पता नहीं लगाया जा रहा। जब यहाँ से फॉरेन जाते हैं तो सारी स्क्रीनिंग होती है, सारा टेस्ट होता है, लेकिन वहाँ से आ रहे हैं, क्या उसकी स्क्रीनिंग हो रही है? वहाँ से वो वायरस कोई लेके आ रहा है? जापान का एक व्यक्ति जो मरा, तो पहली जो यहाँ मौत पे डायग्नोस हुआ कि उस स्वाइन फ्लू से उसकी मौत हुई है, क्या उसकी स्क्रीनिंग हुई थी, उसके बाद स्क्रीनिंग चालू किया? तो एक दूसरी दूसरी बात है कि इसको अब रोका कैसे जाए? बातें करने से तो रोकेगा नहीं, काम करने से रोके जाएगा।
मैं मैं उस पर ही आऊंगा, उस पर ही अब अब अगला मैं उसी पर आऊंगा कि आखिर समस्या जो है वो है, रूप जो है वो है, और बीमारी जो है लड़ना हमको ही है, हम सबको मिलकर लड़ना है, तो आखिर कैसे लड़े, मैं उसी पर आऊंगा। जी,
तो उसी का पहला पॉइंट है कि जब मोदी साहब ने, प्रधानमंत्री जो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने एक भाषण चलाया था कि सारे बच्चों को स्कूल में पढ़ाया जाएगा, तो सारे पूरे राजस्थान में उसका लेक्चर सुना गया था। तो क्यों ना एक ऐसा ऑर्डर निकाला दिया जाए कि सारे स्कूल के बच्चों को पढ़ाया जाए इसी स्वाइन फ्लू के बारे में, कैसे रोकथाम हो, कैसे इससे बचाव हो। सारे पुलिस स्टेशनों में, सारे सरपंचों के द्वारा गांव-गांव के पंचाल पे इसको बचाव और रोकथाम के लिए बताया जाए। सबसे पहला एक यही मेरा सुझाव है।
ये करना चाहिए। जी,
यहाँ सभी लोग अपने अपने चिकित्सा पद्धति और उनकी व्यवस्थाओं के बारे में बात कर रहे हैं। मैं आपको तीन घटनाएं बताता हूँ जो कि खुद मेरे साथ घटित हुई हुई है। पिछले सात दिन पहले थोड़ा सा मुझे खांसी जुकाम वगैरह था, तो मैंने कहा क्यों ना मैं थोड़ा अपना वो करवा लूँ, इलाज करवा लूँ। मैं तकरीबन साढ़े पाँच बजे, जो आपकी कह रहे हैं छोटी डिस्पेंसरी भी है अलग अलग गली मोहल्लों में, तो मैं वहाँ डिस्पेंसरी में गया कि मेरा कुछ इलाज करवा लूँ। साढ़े पाँच बजे पहुँचा, जो बाहर बैठता पर्ची काटने वाला उसने बना कर दिया, बोले सर अब पर्ची नहीं काटेंगे हम लोग, अगर क्या है अगर सर के पास समय हुआ और सारे मरीज खत्म हो जाएंगे क्योंकि छः बजे तक का समय है तो उसके बाद काटेंगे। ठीक है, फिर भी मैं लाइन में लगा रहा, लाइन में लगते लगते छः बज गए। जब तक मैंने कहा सर मैं अकेला खड़ा हूँ, अब मेरी तो कर दीजिए, नहीं मुझे काम है मैं जा रहा हूँ। ये तो इनके डॉक्टरों की वो है कि वो किस तरीके से क्या है लोगों को देख रहे हैं। एक दूसरी घटना, मैंने कहा चलो ये तो छोटी डिस्पेंसरी थी, बड़ी डिस्पेंसरी जाता हूँ। जैसे कहा कि जयपुरिया के अंदर क्या है जाँच हो रही है, तो मैं वहाँ जांच कराने पहुँच गया। वहाँ जाके मैंने जांच कराने देखा तो मैंने रात को आठ बजे पर्ची कटवाई, कल सुबह ग्यारह बजे के लिए। और जब मैं वहाँ सुबह आठ बजे पहुँचा तो मुझे पता लगा कि अभी तक तो छः बजे वालों का नंबर भी नहीं आया।
और फिर उसके बाद में जब मैं कल रात को जब मैं एसएमएस जाके आया तो मैंने वहाँ देखा कि सब लोग मास्क वगैरह, मैंने कहा यार यहाँ तो बहुत है, रुमाल वगैरह लगा लूँ। मैंने पूछा, मैंने कहा भाई यार कहीं से मास्क मिल सकता है मेरे को? तो बोला यहाँ नहीं मिलेगा, बाहर जाओ। मैंने कहा बाहर कहाँ भाई, बाहर कहीं वो कोई लगा रखा है कैंप वगैरह? बोला नहीं नहीं भाई दुकान से मेडिकल स्टोर से खरीद के लाओ। मैंने कहा यार यहाँ तो बोल रहे हैं कि वैक्सीन फ्री में मिल रही है, दवाइयाँ फ्री में मिल रही है, जांच फ्री में मिल रही है। मैंने कहा ये भी फ्री में दे दो। बोले नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आप जाके पहले वो बाहर से लेके आओ। मैंने कहा मैं ये सब चीज़ें तो अब आप खुद सोच सकते हैं कि जब मेरे साथ घटित हुई चीज़ें तो आप खुद देखिए कि ये लोग कर क्या रहे हैं। ये केवल बोलना एक अलग बात है, पर ये घटित चीज़ है।
ये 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 एक सवाल, ये सवाल है, हो क्या रहा है? सीधे यहाँ पर आऊँगा मैं मुल्क राज के।
ये ये हाँ ये आम आदमी भी है और इन्हें सारी सारी जो पोल पट्टी थी गवर्नमेंट की हाँ आम आदमी है और इन्होंने सारी पोल पट्टी राजस्थान की चिकित्सा पद्धति है जिस तरीके से वर्क कर रहा उन्होंने बता दी।
ये सिर्फ आम आदमी है, पार्टी नहीं है।
बिल्कुल यही कंडीशन है, बड़ी बड़ी बातें कर दी है। स्वाइन फ्लू के ऊपर जब भी गवर्नमेंट थोड़ा सा एक्टिव हुई है, जब नेशनल मीडिया कवर करने लगी, एसएमएस कैंपस लाइव दिखाने लग जाता है, ठीक है।
पर मुल्कराज, मुल्कराज, मैं, मैं कहता हूं कि
और मैं बता दूं बीजेपी कितना एक आम इंसान और ये यहाँ के लोगों को लोग के कितना वो है कि ऑल ओवर इंडिया का जीडीपी, जीडीपी का एक परसेंट ऑलरेडी पहले से हेल्थ बजट था, उसमें से इन्होंने छह हजार करोड़ लगभग कम कर दिया। इन अमेरिका सब कुछ वहाँ पे हमें इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह डेवलप है, यहाँ पे करना है वहाँ आठ परसेंट है। चाइना सब कुछ डेवलप है, वहाँ पे तीन परसेंट है। इन्होंने एक परसेंट जो पहले की गवर्नमेंट दे रही थी, पहले चल रहा, उसमें से भी छह हजार करोड़ कम कर दिया। तो ये इनसे पता चलता है कि कितना आम आदमी प्रति की सहान।
मैं, मैं, मैं अब, अब, अब जो चाह रहा था, मैं सीधे आपको रोक के वो कमल के पास आऊंगा। कमल, जो मैं चाह रहा था कि जो है सामने है, लड़ना एक चुनौती है, आखिर कैसे
जहाँ तक सवाल बन रहा है कि हम सब कैसे लड़ें, तो ये तो बात तय है कि हम सबको मिलके लड़ना पड़ेगा। एक तो नहीं हो सकता है कि सरकार करे, एक नहीं हो सकता है कि विपक्ष अपना जो धर्म है वो निभाए। यहाँ सवाल के मुताबिक ही विपक्ष, सरकार, एनजीओ, मीडिया और वो तमाम सेंटर जो कि जनता के बीच में अपना थोड़ा भी दमखम रखते हैं, उन सबको मिलके इसकी अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी। मुख्यमंत्री चाहे पूर्व हो, चाहे गृह मंत्री वर्तमान हो, जनता से जब मिलते हैं तो स्वाइन फ्लू हो जाता है। जब उनको मिलने से स्वाइन फ्लू हो जाता है, क्योंकि जनता के बीच में छूत की बीमारी है, तो उसकी जो रोकथाम है उसी के बारे में दिन रात बात करनी पड़ेगी, दिन रात लोगों को समझाना पड़ेगा। और उसके अल्टरनेटिव नुस्खे, जो वैद्य साहब बैठे हैं, ऐसे लोग जो घर के अल्टरनेटिव नुस्खे हैं कि कैसे हम अपनी इम्यून पावर, अपनी खुद की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएं, जिससे कि ये वायरल हमारे ऊपर असर ना करे। ये व्यवस्था आपको और बिठानी पड़ेगी साथ ही साथ, तब, तब तो आपको लगता है कि हम उससे लड़ पाएंगे।
व्यवस्था को कहीं ना कहीं मजबूत
नहीं तो ये सोचो कि अगर ये मल्टीपल होने लगा तो फिर कोई भी सरकारें नहीं लड़ पाएगी और ये फिर महामारी की तरह एक भयंकर रूप से फैल जाए।
फैल जाएगा। डॉक्टर निमिषा, क्या लगता है कि आखिर किया क्या जाना चाहिए?
बिल्कुल वही सबके बह सबके मिलजुल के प्रयासों से ही हो पाएगा। सतर्कता से ही इस बीमारी से जिससे हम जूझ रहे हैं उससे हम निपट पाएँगे। और एक तो होता है तुरंत प्रयास जो किए जाने चाहिए, चिकित्सक सुविधा उपलब्ध होनी चाहिए, एक होता है दूरगामी प्रयास। तो फिर से ना लौट कर आए ये, उसके लिए एक सरकार को एक दूर की नीति बनानी चाहिए, एक योजना बनानी चाहिए, एक रिसर्च किया जाना चाहिए कि क्यों आती है, कैसे आती है और इसके आते ही तुरंत रोकथाम के क्या प्रयास किए जाने चाहिए। तो ये एक सरकार के और समाज के और आम जन के, इन सबके मिलने के पश्चात ही हम इस महामारी और जिसे कहते हैं ना आपदा से निपट पाएँगे।
मैं आऊँगा अभी, अभी एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हम लौटेंगे। ब्रेक के बाद कार्यक्रम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। ब्रेक से पहले हम चर्चा कर रहे थे, मैं यहाँ पर डॉक्टर मयंक भी हैं। डॉक्टर मयंक,
इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम लोगों को जानकारी दें, क्या परेशानी है, इसका निवारण कैसे करना है। जैसे पीछे किसी ने बताया था कि जब इलेक्शंस होते हैं तो रैलियां निकाली जाती हैं, वही फिर से किया जाए। इस रैलियों में हेल्थ रैली की तरह इसको निकाला जाए कि लोगों को जागरूक किया जाए, पर्चे बांटे जाएं, निःशुल्क दवाइयाँ छोटी डिस्पेंसरी में दी जाए और जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि टीके लोगों को आसानी से उपलब्ध कराए जाएं।
वैक्सीनेशन आसानी से उपलब्ध हो। डॉक्टर प्रयूष, अब अब आरोप का दौर खत्म है, अब तो हम पूछ रहे हैं कि सकारात्मक सुझाव हम भी सरकार को दे सकते हैं, तो क्या आप देना चाहेंगे?
देखिए, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जैसे कि आ, सभी हेल्थ लिटरेचर के अंदर बताया जा रहा है कि शुरू के 48 घंटे के अंदर अगर दवाई दी जाएगी तो प्रभावी होगी, उसके बाद में वो उतनी प्रभावी नहीं होगी, या दवाई की मियाद ख़त्म हो जाएगी, या यूँ कहें कि भाई उसके बाद में मरीज़ की वेंटिलेटर पे जाने के या उसके आगे के जो भी आ, कोई और कॉम्प्लिकेशंस हैं उनके चांसेस बढ़ जाएंगे। तो ये मानने वाली बात है कि जब 204 में से 107 मरीज वो हैं जो कि अस्पताल में एडमिट होने के 48 घंटे के अंदर ही मारे गए, तो जागरूकता कितनी, यानी वो लास्ट स्टेज के अंदर अस्पताल में पहुंचे थे। जब मैं मानता हूं कि अच्छे से अच्छा डॉक्टर उनको बचाने में नाकाफ़ी था या उसकी जितनी भी चिकित्सा विधा थी वो किसी भी तरीके से उस मरीज की लास्ट स्टेज में मदद नहीं कर सकती थी। तो जागरूकता तो कम से कम बढ़ाई जाए, मरीज को ये तो बताया जाए कि एक सामान्य फ्लू स्वाइन फ्लू भी हो सकता है, तो शुरू के कुछ दिनों तक या सप्ताह भर तक आप घरेलू काढ़ों से, घरेलू अदरक की चाय से इस बीमारी को मिटाने की कोशिश ना करें। यदि आपकी खांसी जाम जुकाम बुखार है तो आप शुरुआती 24 घंटे के अंदर, 48 घंटे के अंदर यदि आपके गला सूख रहा है, जोड़ आपके टूट रहे हैं, आपको 100 से ऊपर का बुखार है या आपको कपकपी लग रही है, तो कम से कम आप निकटतम अस्पताल में जाकर अपनी जांच तो कराएं।
आ, ये एक जागरूकता। डॉक्टर वैद्य नवल जी के पास मैं आऊंगा। नवल जी, आपके पास तो वैकल्पिक चिकित्सा भी है, क्या सुझाव देंगे आप?
मेरा तो सुझाव यह है कि सरकार को एक आंदोलन के रूप में इस बीमारी के प्रचार प्रसार में लगना चाहिए और सभी लोगों का सहयोग लेके इसको अंतिम छोर तक पहुंचाने की व्यवस्था करनी चाहिए। और जहाँ तक हमारी आयुर्वेदिक पद्धति का सवाल है, हमने अपने स्तर पे भी कई लोगों को जानकारी उपलब्ध कराई है। एक छोटा सा उपाय है कि कपूर और इलायची को पीस के और उसको सूंघ लिया जाए, ये थोड़ा बहुत तो काम करेगा ही करेगा शुरुआती स्तर पे। और बाद में हमारा आयुर्वेदिक जो काढ़ा है उसको भी घर पे लिया जा सकता है। और फिर जैसे हमारे साथी डॉक्टर साहब ने कहा, यदि कुछ स्थितियां कुछ विषम हो जाती है तो निश्चित रूप से डॉक्टर को कंसल्ट करना।
डॉक्टर से मिले। सुरेश जी आपके पास आएंगे। अब अब आरोपों का दौर को मैंने खत्म कर दिया, इसलिए
देखिए, विपक्ष की रूप में जो बातें मैंने कही वो सही कही। सरकार को बताना जताना हमारा दायित्व बनता है, लेकिन सरकार को अब इतना करना चाहिए कि कैंपेन बड़े स्तर पर चले, जनता के बीच में जाके समझाने की कोशिश की जाए, स्कूलों में, कॉलेजों में, और यहाँ तक कि डॉक्टरों को सावचेत किया जाए कि अधिक से अधिक मरीजों को किस प्रकार से ठीक करने की व्यवस्था कर सकते हैं, उस पर काम करें।
चलिए डॉक्टर साहब, आपके पास इन सब सुझावों को सौंप भी आपको हम रहे हैं, क्योंकि आप राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के, जहां से कहीं ना कहीं जो आवाज़ निकलती है, देश भर में एक आवाज़ निकलती है, और सिर्फ हमारे राजस्थान का मुद्दा नहीं है, स्वाइन फ्लू आधे देश का मुद्दा बन चुका है। और अब सबसे बड़ी बात है, आज तो जम्मू में एक पुलिस कमिश्नर की मौत स्वाइन फ्लू से हो गई है। ये एक बड़ी घटना आज ही हुई है। तो पूरे देश के लिए हम आपको ये सुझाव भी सौंपते हैं और साथ में आपसे भी चाहते हैं कि क्या आश्वासन आप लोगों को देना चाहते हैं।
पहला तो यह है कि व्यवस्था मजबूती के लिए हमेशा गुंजाइश रहती है और स, जो जो भी जिस भी प्रकार के जो सुझाव आए हैं उनको क्रियान्वयन के अंदर सरकार बिल्कुल भी कोताही न बरत रही है न बरतेगी, उनको पूरा करेगी। लेकिन मेरा यहाँ पर भी जो सब महानुभाव आए हैं, क्योंकि वो सामाजिक सरोकार रखते हैं, चाहे किसी भी राजनीतिक पार्टी से हों, लेकिन वो सामाजिक सरोकार रखते हैं, तो उनको भी अपनी जिस प्रकार से भी सहयोग लेने के लिए, ये नहीं है कि सहयोग जब कोई लेगा तो हम देंगे, उनको सबको अपने अपने स्तर के ऊपर किस प्रकार से इसके अंदर जागरूकता फैलाई जा सके उसके लिए अवश्य सावचेत करना चाहिए। मैं ये बता दूं कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने दिल्ली के अंदर भी अपनी कल ही हमने राजस्थान पूरे के पूरे नेशनल लेवल के ऊपर इस बात को प्रस्ताव पास करके और दिल्ली के अंदर तो हमने तेरह जो हमारी ब्रांचें हैं उनके ऊपर ये सब दवाइयाँ और इलाज और ये सब चीज़ें उपलब्ध कराई हैं। इसके अलावा भी पूरे राजस्थान में नहीं, जहाँ जहाँ ये स्वाइन फ्लू है वहाँ सभी हमने हमारी गाइडलाइंस स्वाइन फ्लू के लिए क्या होनी चाहिए और इसके अलावा भी हमने पोस्टर, पैम्फलेट ये सब राजस्थान के अंदर भी हमने करीब करीब 10 लाख ये पैम्पलेट्स पूरे के पूरे बंटवा दिए गए हैं। जहां सरकार से उपलब्ध दवाइयां हैं उन दवाइयों के लिए भी हमने बैनर्स निकलवाए हैं और वो हम अपने स्तर के ऊपर पूरे के ऊपर मैं आपको बताऊं, Indian medical association swine flu की सरकार द्वारा उपलब्ध निःशुल्क दवाइयाँ यहाँ मिलती हैं, इलाज होता है, ये सब जगह लगवाए जा रहे हैं और उसके लिए भी पूरा का पूरा कार्य पूरे स्तर के ऊपर उपलब्ध है और सरकार उसके अंदर पूर्ण रूप से सहयोग कर रही है और हम सरकार का सहयोग कर रहे हैं।
सहयोग कर रहे हैं सरकार का। और हम भी चाहेंगे कि अगर जो बातें डॉक्टर एस एस अग्रवाल यहाँ पर कह रहे हैं, हम चाहेंगे वो बातें अब हमको धरातल पर भी दिखे, सरकार की इच्छा शक्ति भी दिखे लड़ने की इस बीमारी से जो महामारी का रूप ले चुकी है। हम उम्मीद करते हैं कि ये जो सब बातें हैं ये धरातल पर दिखेंगी और जब अगली बार हम मिलेंगे तो इस स्वाइन फ्लू के खात्मे के साथ एक उम्मीद, स्वाइन फ्लू का खात्मा हम कर पाएँ, सरकारें लड़ पाएँ और नई चिकित्सा प्रणालियां विकसित कर कर, कोई ना कोई चिकित्सा पद्धति विकसित कर कर इस स्वाइन फ्लू को देश से हटाया जा सके। इसी उम्मीद के साथ Janmanch में आज इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।